सुबह शाम पूजा के दौरान ध्यान रखें ये बातें, भगवान तक पहुंचेगी आपकी आराधना। घरों में सुबह शाम अपने आराध्य देवता या देवी की पूजा की जाती है। माना जाता है कि जिस घर में विधि विधान से भगवान की पूजा अर्चना होती है, वहां सदैव सुख समृद्धि का वास बना रहता है। पूजा के दौरान अगर छोटी छोटी बातों का ध्यान रखा जाए तो आपको पूजा का पूर्ण फल प्राप्त होता है। हिंदू धर्म में पूजा पाठ का विशेष महत्व माना गया है। यह भगवान के प्रति अपनी आस्था प्रकट करने का एक बेहतर माध्यम माना गया है। हिंदू घरों में सुबह शाम पूजा करने का विधान है, लेकिन पूजा के दौरान कई तरह के नियमों का ध्यान रखना पड़ता है ताकि पूजा का शुभ फल व्यक्ति को प्राप्त हो सके। आइए जानते हैं इन नियमों के विषय में। वास्तुशास्त्र के अनुसार आपके घर में मंदिर या पूजा स्थान ईशान कोण यानी उत्तर पूर्व दिशा में होना बेहतर माना गया है। इसके साथ ही पूजा के दौरान यदि आपका मुख उत्तर पूर्व दिशा में होता है तो यह भी शुभ माना जाता है। कब करनी चाहिए पूजा? शास्त्रों के अनुसार सूर्योदय होते ही और सूर्यास्त होने से पहले पूजा कर लेनी चाहिए, क्योंकि समय के साथ साथ दैवीय शक्तियों में भी बदलाव होता है। इसके साथ ही ब्रह्म मुहूर्त में पूजा आराधना करने का विशेष फल प्राप्त होता है। जरूर जलाएं दीपक। पूजा के दौरान दीपक भी मुख्य रूप से जलाया जाता है, क्योंकि धार्मिक मान्यताओं के अनुसार दीपक को शुभता का प्रतीक माना गया है। पूजा के दौरान दीपक जलाने से नकारात्मकता समाप्त होती है और वातावरण शुद्ध बना रहता है। आरती करने का सही तरीका। शास्त्रों में आरती करने की सही विधि का वर्णन किया गया है। आरती करते समय एक ही स्थान पर खड़े रहना चाहिए और अपने स्थान पर थोड़ा सा झुक जाना चाहिए। आरती करते समय उसे चार बार भगवान के चरणों, दो बार नाभि, एक बार मुख और सात बार सभी अंगों पर घुमाएं।